यहाँ पे तैयारी कराई जाएगी। तो जैसे आज हम इसमें लेके आए हैं संख्या से संबंधित कुछ प्रश्न लेके आए हैं, तो इसको हम पार्ट वन मान लेते हैं, पार्ट वन मान लेते हैं, ठीक है। तो जैसा कि यहाँ पे पहला प्रश्न दिया हुआ है, यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सी संख्या अभाज्य है, हमसे पूछ रहा है। चार ऑप्शन दिया है, चारों में से कौन सी अभाज्य संख्या है। अभाज्य संख्या को अंग्रेजी में कहते हैं प्राइम नंबर। तो अभाज्य संख्या बच्चों वो होती है जो स्वयं से कटे। तो इसमें हम देख लेते हैं, इसमें क्या चार होगा या ग्यारह होगा या बावन होगा या साठ होगा। तो इसमें अभाज्य संख्या कौन सी होगी, स्वयं से ग्यारह कट रही, तो ग्यारह इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आप सब अपना उत्तर जो है कमेंट बॉक्स में बताइए, आप जो है इसमें से आप कितना आंसर कर पा रहे हैं। तो चलिए बच्चों दूसरा सवाल देखते हैं। लिखा हुआ है निम्न में कौन सी संख्या भाज्य संख्या है। अब इसमें पूछा है कौन सी संख्या भाज्य है, दो है कि सैंतीस है या इकतालीस या उनचास है। तो भाज्य संख्या वो होती है बच्चों जो जो है स्वयं से भी कटे और कोई दूसरी संख्या भी उसको काट दे। तो इसमें हम चेक करते हैं, तो क्या दो कटेगा या सैंतीस या इकतालीस या उनचास। इसमें जो है दो जो है अभाज्य संख्या है, सैंतीस अभाज्य संख्या है, इकतालीस अभाज्य संख्या है, उनचास जो है भाज्य संख्या है, तो उनचास इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर तीन देखते हैं बच्चों, यहाँ पे लिखा हुआ है निम्न में कौन सी संख्या विषम संख्या है। अब विषम संख्या पूछ रहा है बच्चों, यहाँ पे विषम संख्या क्या होती है, वे सभी संख्याएं जो दो से नहीं कटती हैं उसे विषम संख्या कहते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, तो यहाँ पे कौन सी दो से नहीं कटेगी, इसमें देखो चालीस जो है दो से कट जाएगा, अट्ठासी दो से कट जाएगा, सौ दो से कट जाएगा, लेकिन सैंतालीस जो है दो सौ नहीं कटेगा, तो सैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा। चौथा सवाल देखते हैं दोस्तों, निम्न में कौन सी संख्या सम संख्या है। अब इसमें हमसे पूछ रहा है चौथे सवाल में सम संख्या पूछ रहा है, तो सम संख्या उसे कहते हैं बच्चों जो दी गई संख्या दो से कट जाती है पूरी तरह से, उसे सम संख्या कहते हैं। तो सम संख्या पहचानने का तरीका क्या है, जिस संख्या के लास्ट में जीरो हो, दो हो, चार हो, छः हो, आठ हो, तो जिस संख्या के अंत में जीरो दो चार छः आठ आती है वो सभी संख्याएं सम संख्या होती हैं। तो चलिए देख लेते हैं, इसमें लास्ट में नौ है तो ये सम संख्या नहीं हुई, इसमें लास्ट में नौ है सम संख्या नहीं हुई, इसमें लास्ट में आठ है तो ये सम संख्या हो गया, तो अठहत्तर इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर पाँचवा देखते हैं बच्चों, लिखा है संख्या नौ सौ निन्यानवे की अनुवर्ती संख्या बताइए। तो अनुवर्ती संख्या कैसे निकालते हैं बच्चों, अनुवर्ती संख्या निकालने के लिए दी गई संख्या में हम क्या कर देते हैं, प्लस एक कर देते हैं, एक जोड़ दिया जाता है। तो इसका अनुवर्ती कितना हो जाएगा, नौ सौ निन्यानवे में अगर एक, एक जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, एक हज़ार आ जाएगा, तो एक हज़ार इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर छठवां देखेंगे, संख्या नौ सौ निन्यानवे की पूर्ववर्ती संख्या बताइए। अब बच्चों यहाँ पे नौ सौ निन्यानवे हमसे पूछ रहा है पूर्ववर्ती संख्या, तो पूर्ववर्ती संख्या निकालने के लिए हम क्या करेंगे, जो भी संख्या दी होगी उसमें से हम एक क्या कर देंगे, घटा देंगे, एक घटा देंगे। तो नौ सौ निन्यानवे में से अगर एक घटाएंगे तो कितना आएगा, नौ सौ अंठानवे। तो नौ सौ अंठानवे इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर सात देखते हैं दोस्तों। लिखा है निम्न में सबसे बड़ी संख्या बताइए। निम्न में से कौन सी सबसे बड़ी संख्या है? माइनस एक हज़ार, माइनस पाँच सौ, माइनस सात सौ, माइनस पंद्रह। तो इसमें बताइए सभी में, में जो है माइनस लगा हुआ है, तो इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी? इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी? माइनस पंद्रह जो है इसमें सबसे बड़ी संख्या होगी, क्योंकि संख्या रेखा पर सबसे पहले माइनस पंद्रह आता है, इसके बाद ये सब संख्याएं आती हैं, तो माइनस पंद्रह इसमें बड़ी संख्या हो गई। सवाल नंबर आठवां देखते हैं बच्चों। लिखा है कि निम्न में सबसे छोटी संख्या बताइए। अब इसमें सबसे छोटी संख्या कौन सी होगी? जीरो होगी या माइनस सेवेंटी नाइन हो गया या माइनस एक हज़ार होगा या माइनस पचास होगा। तो इसमें सबसे छोटी संख्या कौन सी होगी? तो देखिए इसमें यहाँ पे शून्य है, इन तीनों में माइनस लगा हुआ है, इन तीनों में क्या लगा हुआ है, माइनस। तो माइनस से बड़ी तो जीरो हो जाएगी, तो जीरो तो सबसे बड़ा हो गया इसमें। तो सबसे छोटा कौन होगा इसमें? सबसे छोटी संख्या उसमें होगी माइनस एक हज़ार होगा। माइनस एक हज़ार इसमें जो है सबसे छोटी संख्या होगी। वीडियो पसंद आया हो तो बच्चों वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.